Welcome to exam तक। आज है 15 अगस्त एंड 15 अगस्त 2021 से बनने वाले सभी मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में बताऊंगा डिटेल में एक्सप्लेनेशन एंड लास्ट में एक क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो कंप्लीट वीडियो ध्यान से जरूर से देखिएगा। इसकी पीडीएफ आपको एग्जाम तक हिंदी डॉट कॉम पर मिल जाएगी, सो जरूर से डाउनलोड कर लेना वीडियो देखने के बाद। सबसे पहले तो हैप्पी Independence Day आप सभी को। भारतीय स्वतंत्रता दिवस 2021 आज 15 अगस्त को मनाया जा रहा है एंड ये जो है अगर बात की जाए रेड लेटर डे है सभी भारतीयों के लिए। भारत जो है 15 अगस्त इस साल अपना 75th जो है Independence Day सेलिब्रेट कर रहा है। अब काफी सारे लोगों के मन में काफी डाउट था कि सेवेंटी फोर्थ या सेवेंटी फिफ्थ है, ठीक है ना। तो सेवेंटी फिफ्थ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको मान रही है। हालांकि 2022 में भारत के आजादी के पूरे जो है अगर बात की जाए तो हो जाएंगे 75 वर्ष, लेकिन 1947 वाला भी अगर काउंट करें तो सेवेंटी फिफ्थ इस बार है, ठीक है ना। इस तरह से अगर इस वर्ष की स्वतंत्रता दिवस समारोह की थीम क्या थी, थीम बहुत इंपॉर्टेंट होती है, नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट। ये इस साल की थीम है, बहुत इंपॉर्टेंट है, नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट, यानी कि देश पहले है हमेशा पहले है, ठीक है ना। और अगर बात की इस बार जो टोक्यो ओलंपिक में जो मेडल जीते हैं उनको जो है विशेष आमंत्रण मिलेगा रेड फोर्ट पर प्रधानमंत्री जी के साथ कार्यक्रम में, तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है। एक और बात 15 अगस्त से जस्ट एक दिन पहले यहाँ पर निकल कर आई है कि अभी जो है 14 अगस्त को भारत मनाएगा विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस, ठीक है ना। हिंदी में आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, इसका इंग्लिश मतलब है पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे। इसी दिन जो है 14 अगस्त 1947 को जो है पाकिस्तान की पावर कराची में चली गई थी, क्योंकि कराची पहले हुआ करती थी पाकिस्तान की कैपिटल, ठीक है ना। इस्लामाबाद उसके बाद में बनी है। तो 1947 में 14 अगस्त को पार्टीशन हो गया था लगभग डिक्लेयर, इसलिए आपको पता होगा 14 अगस्त को पाकिस्तान अपना स्वतंत्रता दिवस भी सेलिब्रेट करता है। तो उसी दिन हम मनाएंगे पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बर्स डे, यानी कि जब पार्टीनेंस हुआ, जब देश का बंटवारा हुआ, तो उसमें जो है लाखों करोड़ों लोगों को जो है अगर बात की एक जगह से दूसरी जगह पर आना पड़ा एंड इन सब के कारण कितना ज्यादा फेस करना पड़ा उनको इश्यू, इन सबको याद करने के लिए ये जो है स्मृति दिवस है, रिमेम्बरेंस डे है, पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे। बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में आने वाले हर एक एग्जाम पूछा जाएगा। 14 अगस्त को भारत ने सेलिब्रेट करने का फैसला किया, आप लोग देख पाएंगे। In memory of the struggle and sacrifice of our people 14 August will be observed and observed करेंगे, सेलिब्रेट नहीं करेंगे, क्योंकि ये सेलिब्रेट का कोई डे नहीं है, ये पार्टीशन हुआ था। Partition horror remembrance day every year PM Modi ji ने ये ट्वीट करके जानकारी दी। Partition pains can never be forgotten, जो पार्टीशंस ने हमें दर्द दिया है वो कभी नहीं भूल सकते, और वो दर्द जो है आज भी हमको जब समय समय पर अटैक वगैरह होते हैं, ये सब उसी का तो नतीजा है, अदरवाइज ये सब नहीं होता, ठीक है ना। तो ये आपको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट याद रखना। बाकी हैप्पी Independence Day सभी को एक बार फिर से। एंड अगर बात नेक्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वैसे फर्स्ट क्वेश्चन के बार रूप में हमने इसको डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। यहाँ पर अगर बात करें सेकंड क्वेश्चन, हाल ही में अमेरिकी नौसेना के नेतृत्व वाले बहुराष्ट्रीय सी कैट युद्धाभ्यास कहाँ पर आयोजित हुआ है? बहुत इंपॉर्टेंट है ये युद्धाभ्यास, और ये हुआ है अगर बात की जाए यहाँ पर अभी सिंगापुर में, ठीक है ना, सिंगापुर के कोस्टल पर हुआ है। इंडियन नेवी ने भी इसमें हिस्सा लिया है। मेजरली यूएस नेवी का अगर बात की है नेतृत्व में ये युद्धाभ्यास हुआ है। अब ये क्यों हुआ है सिंगापुर में, यूएस नेवी, इंडियन नेवी? तो मैं आपको बता दूं, जो प्रशांत महासागर वाला क्षेत्र है ना, इंडो पैसिफिक क्षेत्र, पैसिफिक क्षेत्र, उसमें जो है चाइना को रोकने के लिए अमेरिका बहुत ज्यादा एक्टिव है और अफगानिस्तान को छोड़ने के बाद तो और भी ज्यादा एक्टिव होगा। तो इसमें सारे के सारे आसियान कंट्रीज दस लगभग, ठीक है ना, साथ में इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, इधर वाले सारे कंट्री इसमें, इसके अलावा यूके, जर्मनी, फ्रांस, यूएस, ये सभी मिलकर टोटल बीस कंट्री ने जो है ये एक्सरसाइज की है। बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना आपको सी कैट युद्धाभ्यास। अब इसके बारे में कुछ और डिटेल देता हूँ। इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म मिलेगी आपको South East Asian cooperation and training, ये इसकी फुल फॉर्म है। इंग्लिश में, हिंदी में सुनेंगे तो दक्षिण पूर्व एशिया सहयोग और प्रशिक्षण। ये सैन्य अभ्यास किया गया हाल ही में, आपको याद रखना, अमेरिकी नौसेना के नेतृत्व में। अभ्यास के बीसवां संस्करण था इस बार और बीस ही भागीदार थे। दो हज़ार दो से ही जो है ये हर साल हो रहा है, इंपॉर्टेंट याद रखना है। तो दो हज़ार दो पहली बार हुआ था और उसके बाद लगभग हर साल ये होता है। नेक्स्ट अगर बात करें सेकंड क्वेश्चन की, सेकंड क्वेश्चन कौन सा? हाल ही में किस देश में परमाणु क्षमता संपन्न बैलिस्टिक मिसाइल गजनवी का सफल परीक्षण किया है? तो गजनवी का सफल परीक्षण किसने किया है? ये क्या है हमारे पड़ोसी पाकिस्तान ने। जी हाँ बिल्कुल, उन्होंने अपनी जो है स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर या फिर कह सकते हैं चौदह अगस्त को उन्होंने परमाणु क्षमता वाली बैलिस्टिक मिसाइल गजनवी का सफल परीक्षण किया। तो ज्यादा से ज्यादा यही याद रखना कि गजनवी जो है किस देश की है, तो ये पाकिस्तान की मिसाइल है। बस इससे ज्यादा आपको कुछ नहीं पूछेंगे। पाकिस्तान के बारे में आपको डिटेल पता होनी चाहिए। इस्लामाबाद मिलेगी कैपिटल, पाकिस्तानी रुपया जो है करेंसी है, नेशनल असेंबली यहाँ की संसद को कहते हैं, इमरान खान प्राइम मिनिस्टर मिलेंगे, आरिफ अलवी जो है वो है राष्ट्रपति, इंपॉर्टेंट याद रखना है अभी प्रेजेंट टाइम है। नेक्स्ट अगर बात करें थर्ड क्वेश्चन की, हाल ही में आने वाले आगे जो है टोक्यो पैरालंपिक्स कब से स्टार्ट होने वाला है? चौबीस अगस्त से। तो चौबीस अगस्त से शुरू होने वाले टोक्यो पैरालंपिक्स के लिए कितने भारतीय खिलाड़ियों को भेजा जाएगा? चौवन जो है इंडियन प्लेयर्स को भेजा जाएगा। इंपॉर्टेंट याद रखना, टोक्यो पैरालंपिक्स में रियो पैरालंपिक्स हुए थे, उसमें भी भारत ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया था और टोक्यो पैरालंपिक्स में काफी अच्छी उम्मीद है भारत को, क्योंकि टोक्यो ओलंपिक भी भारत का काफी अच्छा हुआ है, सात मेडल मिले इस बार और टोक्यो पैरालंपिक्स में भी होगा। टोक्यो पैरालंपिक्स अगर बात की जाए ये क्या है, मतलब अगर बात की जाए तो जैसे ही मेन ओलंपिक खत्म होते हैं जो पैरालंपिक होते हैं वो स्टार्ट हो जाते हैं। जब चौबीस अगस्त का Current Affairs आएगा उसमें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। आगामी टोक्यो पैरालंपिक्स में अब तक का सबसे बड़ा भारतीय दल भेजा जाएगा। चौवन पैरा खिलाड़ी नौ खेल विषयों में अलग अलग में भाग लेंगे, ठीक है ना। बाकी पूरी डिटेल मैं आपको चौबीस अगस्त को बताऊंगा।
चलिए फोर्थ क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में भारत की तरफ से इप्सा के पर्यटन मंत्रियों की वर्चुअल बैठक में किसने हिस्सा लिया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके बारे में बताना चाह रहा था काफी दिनों से इप्सा संगठन के बारे में। इप्सा संगठन के बारे में काफी कम लोग जानते होंगे। ब्रिक्स समूह तो आप सब लोग जानते होंगे, ठीक है ना। ये ब्रिक्स से भी पहले बना हुआ है। ब्रिक्स में कौन से कंट्री है? ब्राजील मिलेगा आपको, रशिया मिलेगा, इंडिया मिलेगा, चाइना मिलेगा एंड साउथ अफ्रीका मिलेगा। तो इन दो देशों में से अगर बात की जाए, दो देश तो अपने एशिया के हैं, रशिया, चाइना, इंडिया, ये तीनों तो मतलब एशियन कंट्रीज हैं। अब इसमें इंडिया को तो ले लो and Brazil and South Africa को ले लो, ये तीन देशों को मिलकर बनाता है इप्सा समूह। इंपॉर्टेंट याद रखना है, जिसका मतलब ये India, Brazil and South Africa, ठीक है ना। तो ये इप्सा समूह है, कब स्थापना हुई थी इसकी? 2003 में स्थापना हो गई थी, यानी कि ब्रिक्स से भी पहले इसकी स्थापना हो गई थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट याद रखना है, ब्राजील में स्थापना हुई थी। हालांकि इसके सम्मेलन वगैरह बहुत रेयर टू रेयर केसेस में होते हैं। जैसे अगर बात किया लास्ट टाइम 2011 में हुए थे साउथ अफ्रीका में, एंड इस साल अपने अगर बात की जाए तो वर्चुअल होगा 2021 सितंबर महीने में और उसकी अध्यक्षता करेगा भारत। बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना, 2021 में सम्मेलन होगा इसका, भारत में होगा। अभी जब भी सम्मेलन होगा मैं आपको बताऊंगा, उसकी थीम वगैरह सब कुछ जो है डिसाइड कर ली गई है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना, इप्सा समूह के बारे में पूछा जाता है। ये तीन देशों का समूह है और ये तीनों देश जो है अलग अलग कॉन्टिनेंट से आते हैं। साउथ अफ्रीका अफ्रीका से है, ब्राजील जो है साउथ अमेरिका से है, इंडिया एशिया से है। तो अभी इनके पर्यटन मंत्रियों की बैठक में जी किशन रेड्डी साहब ने जो है हिस्सा लिया, इंपॉर्टेंट याद रखना। जी किशन रेड्डी कौन है? अभी भारत के पर्यटन मंत्री हैं। गजेंद्र सिंह शेखावत जी कौन है? जल शक्ति मंत्री हैं। भूपेंद्र यादव कौन है? ये है पर्यावरण मंत्री और climate change. And Prakash Javadekar साहब ने इस्तीफा दे दिया है। आज जो है अगर बात की जाए, ये पीडीएफ का जो व्यूअर है ये अच्छा नहीं है, ये जो डिफॉल्ट वाला होता है लैपटॉप में वो है, क्योंकि अभी जो मेरे मेरा जो डेली होता है उसका अभी जो है कुछ लॉगिन इशू हो गया था, इसलिए जो है मैं बेसिक से ही बता रहा हूँ, इसलिए पेन का कलर वगैरह चेंज नहीं हो रहा है। नेक्स्ट है पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय अंडर 19 विश्व कप विजेता कप्तान ने संन्यास की घोषणा की है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जी हाँ बिल्कुल, शायद काफी कम लोग इनके नाम को जानते होंगे। ये है उन्मुक्त चंद। जी हाँ बिल्कुल, उन्मुक्त चंद जो है इन्होंने अगर बात की जाए इस, मतलब संन्यास ले लिया है, इस्तीफा की आदत ही पड़ गई है, ठीक है ना। तो इन्होंने संन्यास ले लिया है क्रिकेट से, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से। हालांकि इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट बहुत कम खेला, लेकिन अंडर 19 में भारत को बनाया था वर्ल्ड चैंपियन। अभी तक अंडर 19 भारत चार बार वर्ल्ड चैंपियन बन चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना। सबसे पहले बनाया था मोहम्मद कैफ की कैप्टनसी में सन 2000 में, ठीक है ना। 2000 में जो है मोहम्मद कैफ, कैफ ने भारत को अंडर 19 वर्ल्ड कप जीता था। उसके बाद जीता था विराट कोहली ने 2008 में, ठीक है ना। 2008 में विराट कोहली ने जीता था। फिर उन्मुक्त चंद 2012 में, यानी कि 2012 में जो है उन्मुक्त चंद की कप्तानी में भारत ने जीता था। सो विराट कोहली से भी काफी छोटे एज में थे ये उन्मुक्त चंद, लेकिन उन्होंने संन्यास लिया क्योंकि इंटरनेशनल क्रिकेट में इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। लेकिन क्योंकि इन्होंने अंडर 19 वर्ल्ड कप जीता है तो आपको current affairs point of view से याद रखना। पृथ्वी शॉ ने उसके बाद 2018 में जो है भारत को जीता था। तो भारत अभी तक चार बार अंडर 19 चैंपियन रह चुका है। 2019 में जो है अगर आपको पता हुआ रियान पराग कैप्टन थे भारत के और जो है बांग्लादेश से हार गया था। 2019 में बांग्लादेश जो है विजेता बना था, वो भी थोड़ा सा याद रखना। अंडर 19 विश्व कप पिछली बार कहाँ पर हुआ था? साउथ अफ्रीका में हुआ था, 2019 में बांग्लादेश जीता था। तो ये सब आपको डिटेल पता होनी चाहिए। उन्मुक्त चंद ने अभी जो है अगर बात की जाए संन्यास ले लिया। नेक्स्ट छठा क्वेश्चन, हाल ही में जुलाई महीने के लिए ICC player of the month का अवार्ड किसे दिया गया? बहुत इंपॉर्टेंट है। ICC player of the month award क्या है? आईसीसी ने जो है 2021 शुरुआत से ही एक स्टार्टिंग की है, हर महीने एक मेंस में एंड एक वुमेन्स में सबसे बेस्ट प्लेयर को दिया जाएगा ICC player of the month का अवार्ड। शाकिब अल हसन को मिला जुलाई महीने के लिए अगर बात की जाए ये ICC player of the month and West Indies की स्टेफानी टेलर को मिला है ICC women's player of the month, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना। शाकिब अल हसन के बारे में इंपॉर्टेंट याद रखना मेंस का, ये किस देश के? बांग्लादेश के हैं एंड ये है वेस्ट इंडीज की स्टेफानी टेलर। सबसे पहले किसको मिला था? ऋषभ पंत को मिला था सबसे पहले, ये जरूर याद रखना। एंड ये अगर बात की पूरी की पूरी लिस्ट है जिसमें आपको बता दूं कि किस देश को मतलब किसको क्या मिला है। तो स्टार्टिंग के तीन महीने तो भारत के खिलाड़ियों को मिला, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना। जनवरी में मिला था ऋषभ पंत को, फरवरी में मिला था अश्विन को, मार्च में मिला था भुवनेश्वर कुमार को, अप्रैल में मिला था बाबर आजम को, फिर मई में मिला था मुशफ़िकुर रहीम को, यानी कि दो बांग्लादेशी प्लेयर्स को भी अभी तक मिल चुका है। फिर जून में मिला था अगर बात की जाए ये डेवॉन कॉनवे, ये शायद जो है ऑस्ट्रेलिया के हैं, ठीक है ना। एंड उसके बाद जुलाई का फिर से मिल चुका है बांग्लादेशी प्लेयर शाकिब अल हसन को। तो तीन इंडियन को मिल चुका है। अगर बात की दो बांग्लादेशी को, एक पाकिस्तानी को एंड एक ऑस्ट्रेलियन को, आप लोग देख पाएंगे। अगर बात की जाए सात महीनों में से जो है छह महीने का अवार्ड जो है साउथ एशिया वाले कंट्रीज रहते हैं। नेक्स्ट है सातवां क्वेश्चन, हाल ही में किसने क्लीन सिटी ऐप लॉन्च किया? क्लीन सिटी ऐप बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी एनडीएमसी ने लॉन्च किया। एनडीएमसी यानी कि जो है नॉर्थ दिल्ली म्यूनिसिपैलिटी कॉर्पोरेशन, यानी कि उत्तरी दिल्ली का जो नगर निगम है उसने ये क्लीन सिटी ऐप लॉन्च किया। इसमें क्या हुआ, जो कचरा उठाने वाली गाड़ियां होती हैं उनकी जीपीएस लोकेशन लोग इस ऐप के जरिए देख सकते हैं, शिकायतें वगैरह कर सकते हैं। सो इसलिए आपको थोड़ा सा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू याद रखना, क्लीन सिटी ऐप जो है ये नई दिल्ली में अभी लॉन्च हुआ है, ठीक है। अब यही था आज का जो भी Current Affairs का क्वेश्चन। सामान्य ज्ञान 2021 की जीके की बुक खरीद सकते हैं आप लोग। विविध सामान्य ज्ञान, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय इतिहास, राजनीतिक विज्ञान, खेल के सभी आपको शॉर्ट नोट्स मिलेंगे। 25 रुपीज के ई बुक है एंड 50 प्लस टॉपिक मिलेंगे, 90 प्लस पेज है, जरूर से खरीद सकते हैं। आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। EXAM TAK की वेबसाइट पर जाकर आर्टिकल जरूर से पढ़िए आप लोग। कल मैंने संविधान के स्रोत, संविधान की सभा, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट, बहुत कुछ आर्टिकल्स डाल रखे हैं यहाँ पर, जरूर से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट आपको जो है हेल्प मिलेगी, ठीक है ना। तो यही था आज का वीडियो। टेलीग्राम अच्छा अच्छा ठीक है, क्वेश्चन करवाना है तो सऊदी अरेबिया के साथ जो है अल मोहद अल हिंदी 2021 अभ्यास किया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना। युद्धाभ्यास जो मैंने EXAM TAK वेबसाइट पर डाले हैं, अभी मैं जो है आपको यहाँ पर जाना है, स्टैटिक जीके वाले में जाना है, यहाँ पर आपको मिल जाएगा युद्धाभ्यास। वहां पर मैंने अपडेट कर दिया, जो भी सारे युद्धाभ्यास थे ओल्ड वाले, उनमें ये अभी जो है ना, ये जो सऊदी अरेबिया के साथ हुआ ये भी अपडेट कर दिया। सो 2021 के सभी युद्धाभ्यास पढ़ लेना। अब आज का क्वेश्चन, तो वाटर प्लस सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला भारत का पहला सिटी कौन सा बना है? इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में हमारे टेलीग्राम चैनल को मस्ट ज्वाइन कर लीजिए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।